जेड्यू के एक वर फिर से नितिश कुमार अध्यक्रश में हमारे साथ हैं किंद्धियमंत्री गिर्रास सेःफ़ाँ जी गिर्राजी ललन शिंग का सिफ़ाँ हो गया और नितिश न एक वर फिर से पार्ट की कमान सवाल लिए। हाला कि वो बनने तो Overwatch के संहिए बनना चाहते थे प्रधान मंत्री पत के उम्मीदवारना चाहते थे लेकिन अपनी पाड़ी के राष्टे द्यक्ष बने तो क्या वो रहें एक मैसेज दिया अपने गठ्वंदन के साथ यह उनको प्रधान मंत्री बनने से जितनी खुसी होती उससे जादा खुसी हुई आज दुब तेवारा ध्यक्ष बने अब देखे नहीं कहा मैं तो तयार हूं अब समझ लेते हैं तो वो बहुत खुस है जदियू के लोग अभी टीवी पर कह रहे थे मेरी लुटिया ही गाइब होने वाली थी तो लुटिया बच गया तिससे बारा बड़ा खुसी और क्या होग लेकिन आप तो नारे भी लग रहे हैं कि प्रधान मंत्री कैसा हो नितिश कुमार जैसा हो और पूरी पार्टी मान के चल रही के प्रधान मंत्री पत के उमीदवार वही होंगे अगर जदियू को प्रधान मंत्री मनाना होगा तब ने इदेश बनाता है नितिश कुमार पह आई रोज छका पंजा का खेल दिखा रहे हैं कभी बाएं कभी दाएं लालू जी अब एक एक पाई का हिसाब ले गया है इनके सामने अब एक ही रास्ता है कि जा करके सरनम गच्छामी हो जाएं दूसरा कोई रास्ता नहीं है और तेजर्सी को मक्ह मंतरी पना दे लेकिन ये आई एक बीजेपी को मैसेज देने के लिए नितिश कुमर ने एक कदम उठाया क्या एंडिय के लास्ते खुल रहे हैं उनके लिए ना ना कौन कहा बीजेपी का एक एक कार्जेकर्टा का दरवाजा बंद है उनके लिए अब तो ये लालू जी उनसे हिसाब किताब लेंगे कि बनाओ जल्दी तेजसी को मुख मंत्री नहीं तो हम पाटी तोड़ने में महारत ले लिया हूँ असच मुछ में बिहार में सबसे पहले लालू जी नहीं पाटीयों को तो रहा है तो नितिश जी के पाटी को भी तोड़ देंगे पैदले उनको आ जाएंगे और फिर इनद्रायू की जीतन नम मंमा जी वह तो कहरे हां कि उनके पास एक से के रास्ता निडिया का राष्टा यानि रास्ता खुलदने की बात कर हो अरे बाई वह we निता है । मैं उनकी बाद का नहीं काटता हूं लेकिन मेरे ओपर भी तो कुछ भरुसा की जिए थे आप लेंगे